अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. Hope you all are doing well. तो आज जो है मैंने केक की रेसिपी ट्राई की है Merium Pervaiz के, और देखते हैं कि ये केक कैसा बनता है और बनाने में ये कितना इजी है और इसका जो स्पंज है वो वाकई में इतना सॉफ्ट बनता है कि नहीं बनता। तो ये सारी चीज़ें देखने के लिए आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। तो चले चलते हैं Ingredients की तरफ। सबसे पहले जो आप पूरे Ingredients देख लें, फिर हम जो है केक को बनाना स्टार्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे जिन Ingredients की हमें ज़रूरत है उसमें मैंने चार अंडे लिए हैं, pona cup यहाँ पे मैंने maida लिया यानी कि Half cup sy zada। Half cup मैंने यहाँ पे पिसी हुई चीनी ली है, एक tblspn इसमें जाएगा baking powder, one and half tblspn जाएगा इसमें coco powder. और यहाँ पर जो है मैंने Nestlé milk pack की जो है whipped cream ली है, ये मैं पहली दफ़ा यूज़ करने जा रही हूँ, देखते हैं ये कैसी निकलती है। इसके अलावा यहाँ पे vanilla essence के फ्यू ड्रॉप्स चाहिए। तो ये सारी चीज़ें चाहिए हमें केक रेडी करने के लिए। सबसे पहले जो है मैंने एग वाइट्स को और येलो वाले पार्ट को जो है यॉक्स को अलहदा कर दिया और अब इसको इतना बीट करना है एग वाइट्स को कि जो है ये क्रीमी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए। और जो Half cup sugar थी वो थोड़ी थोड़ी करके इसमें ऐड करते जाना है और इसको जो है बीट करते जाना है। यहाँ पर जो एग वाइट वो बिल्कुल क्रीमी फॉर्म में कन्वर्ट हो चुके हैं, ये जैसा कि आप देख सकते हैं। अब जो है मैंने दो दफ़ा में करके एग येलो वाला जो पार्ट है इसमें ऐड किया था। और आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि जो बीटर है और जो बाउल है वो बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। अगर ज़रा सा भी इसमें पानी हुआ ना तो ये जो एग वाइट्स हैं ये क्रीमी फॉर्म में कन्वर्ट नहीं होंगे। तो यहाँ पर जो है ये प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। अब जो है मैंने pona cup जो है maida ले लिया था, वो जो मैंने आपको पहले दिखाया था, और इसमें one and half tblspn जो है coco powder ऐड कर देना है और इसी में जो है वन tblspn जो है Baking powder ऐड करना है। अब ये वाला स्टेप थोड़ा सा ट्रिकी है, इसको ज़रा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर जो है मैंने अंडों वाला मिक्सचर लिया था और ये जो maida, Baking powder और coco powder है इसको अच्छे तरीके से छान के डालना है। जितना अच्छे तरीके से इसको छान के डालेंगे केक का स्पंज है वो उतना ही अच्छा रेडी होगा। फिर इसको जो है एक ही तरफ आपने जो है फ़ोल्ड करना है, ज़्यादा इसको घुमा घुमा के नहीं करना। तो मैं फ़ोल्ड करके आपको दिखाती हूँ। जो है मैंने इसको अच्छे तरीके से फ़ोल्ड कर दिया था। इसमें थोड़ा सा vanilla essence डालना है, मैंने अंदाजे से डाला था, ये तकरीबन चार से पाँच ड्रॉप्स हैं। और एक दफ़ा इसको अच्छे तरीके से फिर से फ़ोल्ड कर देना है। यहाँ पर जो है मैंने मोल्ड लिया था गोल, जिसमें मैंने ऑयल लगा के अच्छे तरीके से जो है maida डस्ट कर दिया था। और अब जो है मैं इसके अंदर सारा जो बैटर है वो पोर कर दूँगी। और पोर करने के बाद जो है आपने इसको एक दफ़ा अच्छे तरीके से इसके बबल्स ख़त्म करने के लिए एक दफ़ा इसको टैप करना है। यहाँ पर जो है मैंने इसको विदाउट ओवन बेक किया था, तो आप कोई भी पतीली लें, उसके अंदर एक स्टैंड रखें और इसको रख दें, चालीस मिनट के लिए छोड़ दें।
अब जो है यहाँ पर चालीस मिनट के बाद जो मैंने इसको चेक किया है, मैंने इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे जो है रखा था और इसके अंदर अब जो है एक टूथपिक वगैरह कुछ भी डालकर जो इसको चेक कर लेती हूँ। तो ये देखिए बिल्कुल क्लीन निकली है, इसका मतलब है केक बिल्कुल रेडी है। अब जिस ट्रे में या प्लेट में आपने इसको सर्व करना है उसी में इसको निकाल के इसके जो है दो पीसेस कर लेने हैं। मैंने जो है थोड़ा थोड़ा छुरी को अंदर रखते हुए इसको घुमा घुमा कर जो है कट किया था ताकि जो अंदर से ज़्यादा टूटे नहीं। तो घर में तो इसी तरीके से कट होगा, ये कोई प्रोफेशनल तरीका तो नहीं है, लेकिन अच्छे तरीके से ये कट हो जाता है। तो इस तरीके से जो आपने इसको कट कर लेना है घुमा घुमा कर। तो ये देखिए अच्छे तरीके से अब जो है केक को ठंडा होने के लिए रख देना है। यहाँ पर जो है मैंने नेस्ले की मिल्क पैक क्रीम यूज़ किया है। इसको अच्छे तरीके से जो आपने ठंडा कर लेना है, तकरीबन एक डेढ़ घंटे के लिए आपने इसको फ्रीज़र में रखना है। उसके बाद जो है इसको अच्छे तरीके से बीट कर लेना है। ये क्रीम जो है बिल्कुल ही ना फीकी सी लग रही थी, तो मैंने इसमें ना शुगर ऐड की थी। तकरीबन दो से तीन टेबल स्पून आपने शुगर ऐड करनी है। बिल्कुल लाइट सा टेस्ट आएगा, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टेस्ट नहीं होगा इसमें शुगर का। तो अगर आप ज़्यादा शुगर पसंद करते हैं तो आप फोर टेबल स्पून भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे दो से तीन टेबल स्पून के दरमियान में जो है शुगर ऐड की थी। और अब इसको इतना बीट करना है कि ये बिल्कुल फ्लफ़ी सी हो जाए। तो अब जो है ये विप होना स्टार्ट हो गई थी तकरीबन दो से तीन मिनट के बाद। अब इस पॉइंट पर आकर जो है इसमें दो टेबल स्पून जो है Coco powder ऐड कर देना है और इसको एक दफ़ा फिर से अच्छे तरीके से जो है बीट कर देना है। तो बीट करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो दो मिनट मैंने इसको और बीट किया था और अब ये देखिए मैं इसको चेक करने के लिए जो एक दफ़ा बाउल को उल्टा करके मैंने देखा था तो ये बहुत ही अच्छी विप हुई थी, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर जो है केक को डेकोरेट करने के लिए मैंने डार्क चॉकलेट ली और इसको इस तरीके से काट लिया। आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, चॉकलेट syrup भी ले सकते हैं। केक को थोड़ा बेकरी स्टाइल टच देने के लिए यहाँ पे जो है Half cup जो है पानी लिया था और इसमें वैसे तो कॉफ़ी ऐड करनी थी, लेकिन मेरे पास जो है कॉफ़ी नहीं थी, तो मैंने जो है Coco powder से काम चलाया। यहाँ पे मैंने हाफ़ टेबल स्पून जो है Coco powder डाला है और इसमें दो टेबल स्पून मैंने जो है चीनी डाली हुई थी ऑलरेडी और इसको अच्छे तरीके से जो है मिक्स करना है। अब जो syrup रेडी किया था वो सारे स्पंज के ऊपर अच्छे तरीके से लगा देना है। जितना सॉफ्ट स्पंज आप चाहते हैं उतना इसके अंदर syrup ऐड करते जाएं। syrup ऐड करने के बाद इसके ऊपर अच्छी सी क्रीम की लेयर लगा देनी है, क्योंकि इसको अच्छे तरीके से ना कवर कर देना है। तो यहाँ पर जो है मेरे पास कॉकटेल तो थी नहीं, तो मेरे पास एप्पल थे, वो मैं वही मैंने छोटे छोटे करके डाल दिए। और ये जो दूसरा मैंने इसके ऊपर लगाया है ना स्पंज, इसको मैंने ऑलरेडी syrup के साथ वेट किया हुआ था। तो यहाँ पर जो है आपने इसको क्रीम के साथ अच्छे तरीके से कवर कर देना।
और अब जो है इसकी साइड्स को भी मैं अच्छे तरीके से जो है क्रीम के साथ कवर कर दूँगी। और कवर करने के बाद इसको अच्छे तरीके से जो है क्रीम को जो है सेट कर देना है बिल्कुल इसके ऊपर। तो यहाँ पे सेट करने के बाद जो है मैं अब इसको थोड़ा डेकोरेट करूँगी और जो प्लेट की साइड्स हैं उनको भी आपने अच्छे तरीके से जो है साफ़ कर लेना है। अब जो है प्लेट की साइड्स को मैंने टिश्यू के साथ अच्छे तरीके से साफ़ कर दिया था और जो है अब इसके ऊपर जो चॉकलेट के मैंने छोटे चंक्स करके रखे थे वो ऐड कर देने हैं इसको थोड़ा अच्छा लुक देने के लिए। तो अब जो है लास्ट में मैंने केक को थोड़ा और अच्छी लुक देने के लिए इस पर केक वाले पल्स ऐड कर दिए। ये किसी भी अच्छे डिपार्टमेंटल स्टोर से आपको मिल जाएंगे। तो ये थी आज की रेसिपी जो कि बनाने में बहुत ही ज़्यादा इजी है। मैंने इसको विदाउट ओवन रेडी किया था और इसके अलावा मेरे पास जो घर में Ingredients थे मैंने उन्हीं के साथ इसको रेडी किया है। मुझे कुछ भी बाहर से मंगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। इसके अलावा जो नेस्ले की मिल्क पैक क्रीम है वो भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि वो कितने अच्छी रही है और मैंने इसको तकरीबन एक घंटा जो है बनाकर फ्रिज में रखा था। उसके बाद मैंने इसको कट किया था ताकि जो क्रीम अच्छे तरीके से ऊपर स्टे कर जाए। तो ये केक जो है बनाने में बहुत ही ज़्यादा इजी है और बिल्कुल इसका टेस्ट जो है बेकरी स्टाइल लग रहा था। आप इस केक को ज़रूर ट्राई करिएगा और इसके अलावा इस क्रीम को भी ज़रूर यूज़ कीजिएगा, बहुत अच्छी क्रीम थी ये। तो ये थी आज की सिंपल सी रेसिपी। अब मैं चलती हूँ, आऊँगी मैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।